अधिक गिरवी रखने से अदानी के शेयर टूटे, adani enterprises सात प्रतिशत नीचे। ईएनएस आर्थिक ब्यूरो द्वारा Adani total gas, Adani power, Adani transmission, Adani green energy, NDTV और अदानी विल्मर के शेयरों में लगभग पाँच फ़ीसदी की गिरावट आई। adani enterprises में सात दशमलव शून्य तीन फ़ीसदी, अदानी पोर्ट में पाँच दशमलव दो पाँच फ़ीसदी, अंबुजा सीमेंट में पाँच दशमलव एक सात फ़ीसदी और एसीसी लिमिटेड में तीन दशमलव शून्य छह फ़ीसदी की गिरावट आई। अदानी समूह की कंपनियों के शेयरों में सोमवार को सात प्रतिशत तक की गिरावट आई। इस रिपोर्ट के बाद की समूह की तीन कंपनियों ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया समूह की एक company SBI CAP trustee company को अतिरिक्त शेयर गिरवी रखे हैं। इंट्राडे ट्रेड के दौरान कंपनियों के शेयरों में दस फ़ीसदी तक की गिरावट आई। Adani total gas, Adani power, Adani transmission, Adani green energy, NDTV और अदानी विल्मर के शेयरों में लगभग पाँच फ़ीसदी की गिरावट आई। adani enterprises में सात दशमलव शून्य तीन फ़ीसदी, अदानी पोर्ट में पाँच दशमलव दो पाँच फ़ीसदी, अंबुजा सीमेंट में पाँच दशमलव एक सात फ़ीसदी और एसीसी लिमिटेड में तीन दशमलव शून्य छह फ़ीसदी की गिरावट आई। इस बीच तीस शेयरों वाला सेंसेक्स सोमवार को शून्य दशमलव चार एक प्रतिशत या दो सौ पचास दशमलव आठ छह अंक गिरकर साठ हजार चार सौ इकतीस दशमलव आठ चार पर बंद हुआ और व्यापक एनएसई निफ्टी शून्य दशमलव चार आठ प्रतिशत या पिचासी दशमलव छह अंक की गिरावट के साथ सत्रह हजार सात सौ सत्तर दशमलव नौ पर बंद हुआ। फाइलिंग के अनुसार अदानी पोर्ट्स के पचहत्तर लाख से अधिक शेयर गिरवी रखे गए हैं, जो एसबीआई सीएपी के सभी शेयरों का कुल एक प्रतिशत है। अदानी ग्रीन के मामले में साठ लाख और शेयरों को गिरवी रखने से कुल एक दशमलव शून्य छह प्रतिशत हो गया। अदानी ट्रांसमिशन के तेरह लाख और शेयरों की प्रतिज्ञा कुल शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत हो गई। एसबीआई सीएपी ट्रस्टी अधिकारियों ने कहा कि अतिरिक्त गिरवी मौजूदा संपार्श्विक का टॉप अप है और कोई नया ऋण जारी नहीं किया गया था। SBI CAP trustee SBI capital markets की सहायक कंपनी है, जो एसबीआई की सहायक कंपनी है। एसबीआई के एमडी स्वामीनाथन जे के अनुसार ऑस्ट्रेलिया में अदानी की कारमाइकल परियोजना के लिए प्रदान की गई 300 डॉलर मिलियन की स्टैंड बाय एलसी सुविधा के हिस्से के रूप में तीन समूह कंपनियों के शेयरों की प्रतिज्ञा के माध्यम से अतिरिक्त संपार्श्विक है। प्रत्येक माह के अंत में 140 प्रतिशत की आवश्यक संपार्श्विक कवरेज की समीक्षा की जाती है और एमटीएम पर किसी भी कमी को पूरा किया जाना चाहिए। जून और जुलाई 2022 में एक एक टॉप अप किया गया है और तीसरा 31 जनवरी 2023 को समीक्षा के बाद 8 फरवरी 2023 को किया गया था। एसबीआई कैप ट्रस्टी कंपनी को सेबी के साथ फाइल करने की आवश्यकता होती है और हर बार गिरवी रखे गए शेयरों की संख्या में बदलाव होने पर अनुपालन करना होता है। स्वामीनाथन ने कहा कि इस नवीनतम किश्त के साथ इस परियोजना के लिए गिरवी रखे गए शेयरों का प्रतिशत क्रमशः अदानी ग्रीन, अदानी पोर्ट्स और अदानी ट्रांसमिशन के इक्विटी शेयरों का एक दशमलव शून्य छह प्रतिशत, वन पॉइंट जीरो जीरो प्रतिशत और शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत हो गया है। एसबीआई ने कहा, ये स्पष्ट किया जाता है कि इस तरह के शेयरों को गिरवी रखना केवल परियोजना परिसंपत्तियों के ऊपर और ऊपर अतिरिक्त संपार्श्विक सुरक्षा के रूप में है और ऐसे शेयरों के खिलाफ एसबीआई द्वारा कोई अतिरिक्त वित्त नहीं दिया जाता है।
कंपनी ने मौजूदा ऋण के लिए निर्धारित वाचा के अनुपालन के लिए अतिरिक्त प्रतिज्ञा की है, जो बैंक के कुल बकाया जोखिम में पहले से ही शामिल ऋणों का हिस्सा है। पिछले हफ़्ते, अदानी समूह के प्रवर्तकों ने ऋणदाताओं, बैंकों और वित्त कंपनियों को Adani ports and special economic zone limited, Adani green energy limited और अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड में गिरवी रखे शेयरों को जारी करने के लिए 1.114 डॉलर्स बिलियन, लगभग 9,215 करोड़ रुपए का भुगतान किया। यूएस आधारित बैंकिंग समूह मॉर्गन स्टेनली के स्वामित्व वाले वैश्विक सूचकांक प्रदाता एमएससीआई ने पिछले सप्ताह अपने विभिन्न व्यापक रूप से ट्रैक किए गए इंडेक्स में चार अदानी समूह के शेयरों के लिए अपना वेटेज फ्री फ्लोट श्रेणी में शेयरों की समीक्षा के बाद कम कर दिया, या ऐसे शेयर जिन्हें बिना किसी के मुक्त रूप से कारोबार किया जा सकता है। प्रतिबंध। दूसरी ओर, मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने शुक्रवार को अदानी समूह की चार कंपनियों के आउटलुक को संशोधित कर स्थिर से नकारात्मक कर दिया, जबकि उनकी रेटिंग की फिर से पुष्टि की। अदानी समूह की कंपनियों के शेयर 24 जनवरी 2023 से स्टॉक एक्सचेंजों पर भारी बिकवाली के दबाव में आ गए, जब न्यूयॉर्क स्थित हिंडनबर्ग रिसर्च की एक रिपोर्ट में समूह द्वारा दशकों के दौरान बेशर्म स्टॉक हेरफेर और लेखा धोखाधड़ी योजना का आरोप लगाया गया था।